बॉलवुट की दबंग एक्टरिस यानिकी सुनाक्षी सिना और असली सोना की बात करे तो सुनाक्षी सिना ने अपना ड्याब्यू किया था 2010 में मूवी दबंग के जरीए जयान दबंग में वो सल्मान खान के साथ हमें नजर आई थी रज्जो के किरदार में और उसकरदार को ओडियन्स ने काफी जादा पसंद भी किया जैसा कि हम जानते हैं कि 2010 के बाद अब 2020 आ चुका है तो एक डेकेट हो चुका है सुनाक्षी सिना को इंडस्ट्री में आए हुए लेकिन फिर भी 2020 को वो काउंट नहीं कर रही है क्योंकि करोना वारस पैंडेमिक के चलते सब कुछ लॉकडाउन है सब कुछ रुका हुआ है जिसके चलते सुनाक्षी सिना का भी यही कहना है कि वो अपना 10th year 2021 को ही मानेंगी हाली मैंनोंने एक इंट्रेक्शन में कहा है कि 2020 जो है मेरा 10th year होने वाला था इंडस्ट्री में पर मैं इसको डिसकाउंट करने वाली हूँ क्रेंट सिचुएशन के चलते मैं भूल जाओंगी कि 2020 कभी आया भी था और मेरा 2021 ही मेरा 10th year रहेगा इंडस्ट्री में आपको बता दें कि सुनाक्षी सिन्हा ने 10 साल के करियर में 25 तक फिल्में दी है करीब 25 फिल्मों में काम किया है सुनाक्षी सिन्हा ने और इन में दबंग के तीनों पार्ट शामिल है इसके अलावा उन्होंने अक्षे कुमार और अजे देवगन जैसे कई सूपर स्टार्स के साथ काम भी किया है वो एक कमर्शियल हीरोईन की तौर पर काफी उपर आ चुकी है उन्होंने आगे कहा कि मैंने 30 साल की उमर तक में 25 फिल्में कर ली है और मैंने बहुत स्पीड से काम किया है उन्होंने कहा कि मैंने अपने 20s mostly काम करने में बिताए है और जहां मैं आज हूँ professionally वो मुझे पसंद है उन्होंने कहा कि मैं पिछले 10 सालों में से कुछ भी change नहीं करना चाहती हूँ अपने करियर में और उन्होंने ये भी कहा कि जहां मैं आज हूँ वो मैं अपने काम करने की वज़ा से हूँ और कहा कि हर कोई commercial actress ही बनना चाहता है और चाहता है कि उनकी फिल्में box office पर कमाई करें वरना हम ये सब करते ही क्यों है उन्होंने कहा कि मेरे साथ ऐसा पहली फिल्म से हुआ था जब से मैंने दबंग में काम किया तब से मैं quintessential commercial हिंदी actress के तौर पर उबर के आई हूँ और आज भी मैं अपनी journey enjoy कर रही हूँ और आगे भी करूँगी आपको बता दें कि हाल ही में हमें सुनाक्षी सिन्हा दबंग 3 में नजर आई थी जिसमें कि उनको एक बार फिर से audience ने बहुत पसंद किया उनका रजो का करदार audience को बहुत पसंद आता है और सल्मान कान के साथ उनकी chemistry भी काफी अच्छी रहती है So, that's a wrap for now. For more updates, keep watching, Google Bollywood.